नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल AMIT GS CENTER में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं gk के मोस्ट इंपोर्टेंट 50 क्वेश्चंस को, जो कि आपके लिए प्रैक्टिस सेट फॉर्म में मौजूद है। ठीक है, तो इस प्रैक्टिस सेट को आप लोग सॉल्व जरूर कीजिएगा और अपने स्कोर, अपनी तैयारी को जरूर इवेल्युएशन कीजिएगा कि आपकी तैयारी कैसी है। इन 50 क्वेश्चंस में आपके अगर एक एक नंबर के हिसाब से जोड़ा जाए तो आपके कितने नंबर बन रहे हैं। ठीक है दोस्तों, अभी तक आपने पुरानी वीडियोस को अगर नहीं देखा है, जो कि मैंने एनएमडीसी के रिगार्डिंग ही बना रखा है, तो उन वीडियोस को भी आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा। आपके तैयारी के मतलब का ही है, आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड ही बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का वो एक सीरीज है कह सकते हैं। ठीक है, तो उन वीडियोस को भी आप लोग जरूर देखिएगा प्लेलिस्ट में जाके। साथ ही आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल पर आप लोग अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन के बेल को भी दबाकर ऑल को सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि आने वाले हर एक मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। ठीक है ना दोस्तों। और अगर आपको मॉडल पेपर चाहिए, मॉडल पेपर का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से आप लोग MODEL PAPER DOWNLOAD कर सकते हैं। और फ्री पीडीएफ के लिए आप हमारे Teligram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका भी डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है। ठीक है, तो चलिए हम लोग बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज के इस प्रैक्टिस सेट का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस तिथि को द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन है 8 अगस्त 1940, 1 मई 1939, 1 सितंबर 1939 और इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों, आप लोग अगर ऑप्शन नंबर 3 के साथ में तो बिल्कुल सही है। क्या है? 1 सितंबर 1939 को। ठीक है, द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हो गया था। ठीक है, इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन भी यहाँ पे दे रखा है, तो आप लोग यहाँ पे भी जिसको दिक्कत होती है, काफ़ी आप लोग कमेंट करते थे कि बाईलिंगुअल होना चाहिए, तो बाईलिंगुअल क्वेश्चंस यहाँ पे रखे गए हैं। ठीक है, अब देखते हैं अगला प्रश्न, निम्न में से जैन धर्म के संस्थापक व तीर्थंकर कौन है? ठीक है, ऑप्शन है पार्श्वनाथ, महावीर स्वामी, वर्धमान और ऋषभ देव। तो यहाँ पर देखिए, आ, इस इस ऑप्शन में से चार ऑप्शंस में से एक ऑप्शन ऐसा है जो संस्थापक भी रहे हैं और तीर्थंक, तीर्थंकर भी रहे हैं, तो वो ऑप्शन कौन सा है यहाँ पर? ठीक है, तो अगर आप ऑप्शन नंबर 4 के साथ में हैं तो बिल्कुल करेक्ट है, ऋषभ देव हैं। ठीक है दोस्तों, एक प्रश्न आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है, वो ये कि जैन धर्म के आखिरी तीर्थंकर कौन थे? ठीक है, मुझे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर चाहिए, आप लोग आंसर जरूर दीजिएगा। ठीक है, और वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए ताकि हमको मोटिवेशन मिल सके और आप लोगों के लिए बेहतर से बेहतर कंटेंट प्रोवाइड करा सकें। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, सौर मंडल का एकमात्र ग्रह जिस पर जीवन है उसका उपग्रह निम्न में से कौन सा है? ठीक है, यहाँ पर ग्रह दो बार लिख गया है, ये इस वाले ग्रह को आप लोग अवॉइड कीजिएगा। ठीक है, सौर मंडल का एकमात्र ग्रह जिस पर जीवन है यानी कि पृथ्वी, उसका उपग्रह निम्न में से कौन सा है? ठीक है, तो पृथ्वी का उपग्रह कौन सा है आपको पता ही है, चंद्रमा है। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, सरीसृप वर्ग का प्राणी है। ठीक है, सरीसृप वर्ग का प्राणी है, ऑप्शन से कछुआ, रोहू, खरगोश और समुद्री घोड़ा। ठीक है, तो यहाँ पे सरीसृप किसे कहते हैं? सरीसृप उसको कहते हैं जो रेंग कर चलता है। ऐसे जंतु जो रेंग कर चलते हैं उनको सरीसृप वर्ग में रखा जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन जो है वो करेक्ट हो जाएगा, कछुआ। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन थोड़ा सा गलत लिख गया है। टेलीफोन की खोज किसने की थी? ठीक है, या किया था? तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन से जो दिया है मार्कोनिकॉफ, ग्राहम बेल, आइंस्टीन और जेएल वेयर्ड दिया हुआ। ठीक है, तो इसमें जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ग्राहम बेल। ठीक है, टेलीफोन की खोज किसने की थी? ग्राहम बेल ने की थी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पहले गवर्नर थे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर बोला गया है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पहले गवर्नर, ठीक है, ये तो नहीं कहा गया कि पहले भारतीय गवर्नर, नहीं बोला गया है ना। तो यहाँ पे आप लोग आंसर नंबर वन को टिक करेंगे अगर इस तरीके से प्रश्न आ जाता है, आर आशवान स्मिथ। ठीक है, रिजर्व बैंक के पहले गवर्नर थे, ठीक है, और ये विदेशी थे, ठीक है, अंग्रेज थे। और अगर भारतीय की बात की जाए कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे, तो वो सी डी देशमुख हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सी डी देशमुख उस समय इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है ना, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। राष्ट्रपति के पास क्षमादान की शक्ति किस अनुच्छेद में दिया हुआ है? ठीक है, ऑप्शन है अनुच्छेद चौसठ, अनुच्छेद साठ, अनुच्छेद बहत्तर और अनुच्छेद सत्तर। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों अनुच्छेद बहत्तर जो है, इसमें राष्ट्रपति के पास क्षमादान की शक्ति दी गई है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। भारत में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है? ठीक है, तो यहाँ पर अब देखिए थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला सवाल होता है यहाँ पर, जब इस तरीके से पूछ ले, ठीक है, राज्य या केंद्र शासित प्रदेश, तो उस समय तो दिल्ली होता है, और जब पूछे कि सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य अगर खाली पूछ लिया जाए तो उस समय बिहार होगा। क्या होगा? बिहार होगा। अभी फिलहाल ये केंद्र शासित प्रदेश और राज्य दोनों का पूछा गया है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थ्री दिल्ली। ठीक है, भारत में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है, तो वो दिल्ली में है। अगला प्रश्न है, गांधी इरविन समझौता किस वर्ष में हुआ था?
ऑप्शन है 5 मार्च 1932, 5 मार्च 1940, 5 मार्च 1931 और 8 मार्च 1930। इसका जो सही आंसर है वो है 5 मार्च 1931। ठीक है, गांधी इरविन समझौता जो हुआ था 5 मार्च 1931 ईस्वी में हुआ था। <clears throat> चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा विटामिन पानी में घुलनशील है? ठीक है, पानी में घुलनशील विटामिन को पूछा गया है यहाँ पर। ठीक है, ऑप्शन है विटामिन बी व सी, विटामिन डी एवं ई, विटामिन ई एवं ए, विटामिन ए एवं डी। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है विटामिन बी व सी। ठीक है दोस्तों, विटामिन्स को याद करने का कि कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है और कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील है, एक ट्रिक है, उसका वीडियो मैंने बना रखा है, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को भी देख लीजिएगा। यहाँ पर आई बटन में उसका लिंक मैं दे दूंगा। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, शिकागो किस झील के किनारे स्थित है? तो ऑप्शन है मिशिगन झील, मानसरोवर झील, चिल्का झील और बैकाल झील। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर 1 यानी कि मिशिगन झील। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? ऑप्शंस हैं नर्मदा, कृष्णा, कावेरी और गंगा। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर 1 यानी कि नर्मदा नदी पर। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन है पेरिस, जिनेवा, न्यूयॉर्क, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो है न्यूयॉर्क शहर। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो न्यूयॉर्क में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के प्रथम सफल परमाणु बम परीक्षण को दिया गया कोड नाम क्या था? ठीक है, ऑप्शन है happy Buddha, dancing Buddha, laughing Buddha, smiling Buddha. तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों, अगर आप ऑप्शन नंबर 4 के साथ में हैं तो बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, smiling Buddha is the correct answer. अगला प्रश्न देखते हैं, माउंट केटू की ऊंचाई निम्न में से कितनी है? ठीक है, माउंट केटू की ऊंचाई निम्न में से कितनी है? ऑप्शन है 8848 मीटर, 8611 मीटर, 8200 मीटर, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है 8611 मीटर। ठीक है, ऑप्शन नंबर 2 यहाँ पर करेक्ट है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, जम्मू इनमें से किस नदी के तट पर स्थित है? ऑप्शन है तापी नदी, तवी नदी, तुंगभद्रा नदी और महानदी। इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है तवी नदी। ऑप्शन नंबर 2 यहाँ पर करेक्ट है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है 20 मार्च, 11 जुलाई, 1 मई और 12 जनवरी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा 11 जुलाई को। ठीक है, ऑप्शन नंबर 2 जो है यहाँ पर करेक्ट है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन है 1880, 1885, 1884 और 1800 ईस्वी में। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है अठारह ईस्वी है। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में कुल कितने शास्त्रीय भाषाएं हैं? ठीक है, तो भारत में कुल छह शास्त्रीय भाषाएं हैं। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर करेक्ट हो जाएगी। कौन कौन सी भाषाएं हैं? तो वो एक पहला है कन्नड़, दूसरा है मलयालम, तीसरा है तमिल, चौथा है तेलुगु, पांचवा है ओडिशा सॉरी उड़िया और छठवा है संस्कृत। ठीक है, तो ये छह भाषाएं जो है शास्त्रीय भाषाएं हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, दशकीय आधार पर जनगणना किसके कार्यकाल में प्रारंभ हुई थी? ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन जो है वो करेक्ट है, लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में दशकीय आधार पर जनगणना शुरू की गई थी। ठीक है, सर्वप्रथम जनगणना कब शुरू की गई थी? तो अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। कब की गई थी? अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। लेकिन ये दशकीय आधार पर नहीं था, ये शुरुआत हुआ था मतलब अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। और किसके कार्यकाल में? तो मेयो के कार्यकाल में। ठीक है, और अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में दशकीय आधार पर जनगणना को कर दिया गया। कब से? अठारह सौ इक्यासी ईस्वी से। ठीक है, दशकीय आधार पर जनगणना चल रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, लाल बहादुर शास्त्री के समाधि स्थल का क्या नाम है? ठीक है, तो समाधि स्थल का नाम बताना इनके। शक्ति स्थल है, विजय घाट है, राजघाट है, समता स्थल है। इसका जो राइट आंसर बनेगा दोस्तों, देखिए लाल बहादुर शास्त्री, बहादुर की हमेशा विजय होती है। ठीक है, क्या होती है? बहादुर की हमेशा विजय होती है, इसलिए क्या है, लाल बहादुर शास्त्री के समाधि का नाम क्या है? ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट है, विजय घाट है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। 1916 में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? ऑप्शन है अंबिका चरण मजुमदार, मोहम्मद अली जिन्ना, नवाब मोहम्मद इस्माइल खान। अच्छा, यहाँ इसी प्रश्न में मैं पूछ लेता हूँ एक प्रश्न, आप लोग जवाब दीजिएगा उसका, कि पाकिस्तान का संस्थापक किसे कहा जाता है? पाकिस्तान का संस्थापक किसे कहा जाता है? मुझे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर चाहिए। ठीक है, आपको पता है तो इसका आंसर मुझे जरूर दीजिएगा। ठीक है, चलिए फिलहाल इस प्रश्न का जो उत्तर है वो है अंबिका चरण मजूमदार। ठीक है, 1916 में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार ने किया था। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट है।
अगला प्रश्न, सर्वाधिक बजट निम्न में से किसके द्वारा पेश किया गया? ठीक है, तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर वन है मोरारजी देसाई, नरेंद्र मोदी, सन्मुख चिट्टी और इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है पूर्व प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई। ठीक है, ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर करेक्ट है। ठीक है, और सन्मुख चिट्टी जो है ये भारत में प्रथम बजट पेश करने वाले व्यक्ति हैं। ठीक है, प्रथम बजट इन्होंने ही पेश किया था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, दूध से दही बनाने में किस जीवाणु का प्रयोग होता है? ऑप्शन है लैक्टोबैसिलस, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी, माइकोबैक्टीरियम और ई कोलाई। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वो है लैक्टोबैसिलस। ठीक है, क्या है? Lactobacillus is the right answer. अगला प्रश्न देखते हैं, रेबीज के टीके की खोज निम्न में से किसने की थी? ठीक है, ऑप्शन है Edward Jenner, Louis Pasteur, Mendel और इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों, रेबीज का खोज किसने किया था, रेबीज के टीके की खोज किसने किया था? तो लुई पास्चर ने किया था। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर सही है। ठीक है, option number two is correct. अगला प्रश्न देखते हैं, जनरेटर का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन है Newton, James Watt, Michael Faraday, Einstein. तो इसका जो राइट आंसर है वो है option number three Michael Faraday. ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा मनीला। ठीक है, ये जो ऑप्शन है वो करेक्ट है, ऑप्शन नंबर थ्री मनीला। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, भारत की पहली पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? तो ऑप्शन है Harrod Domar model, DP Dhar model, John Sandy तथा सुखमय चक्रवर्ती मॉडल और योजना आगत निर्गत मॉडल। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है option number one Harrod Domar model. ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, बांग्लादेश की सीमा किस राज्य से मिलती है? बांग्लादेश की सीमा किस राज्य से मिलती है? ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, बिहार, असम। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों किससे मिलती है? तो बांग्लादेश की सीमा जो है वो पश्चिम बंगाल से मिलती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, माजुली निम्न में से किस द्वीप पर स्थित है? ठीक है, ऑप्शन है माजुली द्वीप, अंडमान द्वीप समूह, निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप समूह। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है माजुली द्वीप पर स्थित है। माजुली जो है माजुली द्वीप पर स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, वर्ष 2011 की जनगणना के समय भारत की जनगणना आयुक्त कौन थे? यानी कि भारत के जो कमिश्नर थे, सेंसस कमिश्नर, वो कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर वन चंद्रमौली थे। ठीक है, विवेक जोशी प्रेजेंट टाइम में जनगणना आयुक्त है भारत के। अगला प्रश्न देखते हैं, सरोजनी नायडू ने किस अधिवेशन में कांग्रेस की अध्यक्षता की थी? ठीक है, ऑप्शन है कौन से अधिवेशन में, कौन से वर्ष के अधिवेशन में? तो ऑप्शन देखिए यहाँ पर 1925, 1931, 1930 और उन्नीस तैंतीस। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है 1925 ईस्वी में। ठीक है, सरोजनी नायडू ने अधिवेशन, किस अधिवेशन में? तो 1925 के अधिवेशन में, ठीक है, कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न भी काफी इंपॉर्टेंट है, जनसंख्या किस सूची का विषय है? ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए, समवर्ती सूची है, संघ सूची है, उपरोक्त दोनों। तो जनसंख्या जो है समवर्ती सूची का विषय है। ठीक है, एक चीज इसके साथ में और याद रखिएगा, ये दो इसका इस प्रश्न का उत्तर जो है वो है समवर्ती सूची। और दूसरा एक चीज आप लोग याद रखिएगा, जनगणना जो होता है वो किस सूची का विषय है? तो वो संघ सूची का विषय होता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, एलपीजी में गंध किसके कारण होती है? ठीक है, एलपीजी जो गैस होती है अगर हम उसमें कुछ ना मिलाएं तो उसकी कोई गंध नहीं होती है। ठीक है, और ऐसी स्थिति में अगर क्या हो जाए, एलपीजी लीकेज हो जाए तो हमको पता ही नहीं चलेगा और हम लोग जाएंगे वहाँ पे लाइटर या माचिस की तीली जलाएंगे, पूरे घर में आग लग जाएगा। ठीक है, तो उससे बचने के लिए क्या किया गया है, उसमें एक कंपाउंड मिला दिया गया है, वो क्या है? तो ये देखिए ऑप्शंस में क्या क्या दिए हुए हैं, ethyl mercaptan, hydrogen sulphide, sulphur phosphine. तो एलपीजी में ऑप्शन नंबर वन जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, एथिल मरकेप्टन मिलाया जाता है, जिसके वजह से एलपीजी क्या करती है, दुर्गंध पैदा करती है, और अगर लीकेज हो रहा होता है तो हमको पता चल जाता है कि एलपीजी का रिसाव हो रहा है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, भारत में न्यूनतम जनसंख्या किस राज्य की है? ठीक है, न्यूनतम जनसंख्या किस राज्य की है? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, सिक्किम, राजस्थान और मध्य प्रदेश। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर टू, सिक्किम। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों का टाइम वेस्ट ना हो इसलिए मैं आंसर यहाँ पे फटाफट बताते जा रहा हूँ, क्योंकि आप लोगों का समय भी कीमती है। ठीक है, फिलहाल आप लोगों को पता तो चल ही रहा होगा कि मुझे प्रश्न आता है कि नहीं आता है, उस हिसाब से आप अपना आकलन करते रहिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपके कितने स्कोर आए। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, रिकेट्स रोग किस विटामिन की कमी से होता है? ठीक है, रिकेट्स रोग किस विटामिन की कमी से होता है? ऑप्शन है vitamin A, vitamin B, vitamin C और विटामिन डी। ठीक है, तो रिकेट्स रोग जो होता है वो विटामिन डी की कमी से होता है। किसकी कमी से? विटामिन डी की कमी से होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, ओजोन छिद्र की खोज किसने की थी? ठीक है, Farman, sir William Ramsay, Humphry Davy, Joseph Black, इसके ऑप्शंस हैं। कौन सा ऑप्शन इसमें सही है दोस्तों? तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, फारमैन। ठीक है, ओजोन छिद्र की खोज करने वाले वैज्ञानिक थे। अगला प्रश्न देखते हैं, कुचिपुड़ी निम्न में से किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? ठीक है, ऑप्शन है केरल, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु।
तो इसका जो राइट आंसर है वो है आंध्र प्रदेश। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर करेक्ट है। ठीक है, राउरकेला स्टील प्लांट किसके सहयोग से लगाया गया है? ऑप्शन है जर्मनी, रूस, जापान, श्रीलंका। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर वन जर्मनी। ठीक है, जर्मनी के सहयोग से लगाया गया है। अगला प्रश्न है, दसवीं अनुसूची निम्न में से कौन सी संविधान संशोधन में जोड़ी गई? ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, बावनवें संविधान संशोधन के तहत उसको जोड़ा गया। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, वर्तमान में अनुसूचियों की संख्या कितनी है? ठीक है, वर्तमान में अनुसूचियों की संख्या कितनी है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर तीन, यानी कि बारह है। ठीक है, और मूल संविधान में अनुसूचियों की बात की जाए तो मूल संविधान में अनुसूचियों की संख्या कितनी है? तो वो है आठ। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष निम्न में से कौन थे? यहाँ पर ऑप्शन है बदरुद्दीन तैयब जी, डॉक्टर जाकिर हुसैन, खान अब्दुल गफ्फार खान और अब्दुल कलाम आजाद। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन जो है बिल्कुल करेक्ट है, बदरुद्दीन तैयब जी। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, लोक लेखा समिति में कितने सदस्य होते हैं? ऑप्शन है दस, ग्यारह, बाईस और चौदह। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर तीन, बाईस होते हैं। ठीक है, पंद्रह जो होते हैं वो लोकसभा से होते हैं और सात सदस्य जो होते हैं वो राज्यसभा से होते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कोयले का सर्वश्रेष्ठ प्रकार कौन सा है? एंथ्रासाइट, बिटुमिनस कोयला, लिग्नाइट कोयला, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा दोस्तों? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन जो है वो करेक्ट हो जाएगा, एंथ्रासाइट। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, राज्यसभा का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? ऑप्शन है चार वर्ष, छह वर्ष, पाँच वर्ष और इनमें से कोई नहीं। तो ये प्रश्न अगर कभी आ जाए तो आपको बड़े ध्यान से इस प्रश्न को पढ़ना है, ठीक है, और इसका जवाब देना है। ठीक है, क्योंकि राज्यसभा का कोई कार्यकाल नहीं होता है, उसके मेंबर्स का कार्यकाल होता है छः वर्ष। ठीक है, राज्यसभा का कार्यकाल नहीं होता है क्योंकि राज्यसभा जो है स्थायी सदन है, ये कभी भंग नहीं होता है, इसलिए इसका कोई कार्यकाल नहीं होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर फोर जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, लोहा किस अयस्क से प्राप्त होता है? ऑप्शन है bauxite, haematite, dolomite, copper pyrite. तो इसका जो राइट आंसर है वो है हेमेटाइट। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, छठ पूजा का संबंध किस राज्य से है? ठीक है, ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, दिल्ली, मध्य प्रदेश, बिहार। देखिए छठ पूजा जो है काफी पॉपुलर पूजा माना जाता है, ठीक है, यूपी और बिहार में। ठीक है, इसलिए इसमें जो आंसर है यूपी और बिहार से ही होगा। ठीक है, लेकिन इस, इस यूपी और बिहार में भी इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई? तो इसकी उत्पत्ति जो ये है बिहार से हुई है। ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर जो है ये करेक्ट हो जाएगा। इसलिए छठ पूजा का जो संबंध हम बताएंगे वो बिहार से बताएंगे, क्योंकि बिहार का जो मुख्य पूजा है वो आ, क्या है, छठ पूजा है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य कौन है? ठीक है, अब देखिए यहाँ पर स्थायी सदस्य हमको बताना है, तो यहाँ पर रूस है, नेपाल है, भारत, पाकिस्तान दिया हुआ है। तो इनमें से ऑप्शन नंबर वन जो है रूस जो है वो करेक्ट है। रूस जो है ये स्थायी आ, क्या नाम सदस्य है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं और आज के इस प्रैक्टिस सेट का लास्ट प्रश्न है। प्रश्न है एक रुपए के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन वित्त सचिव, वित्त मंत्री, आरबीआई के गवर्नर और राष्ट्रपति। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर वन वित्त सचिव, ठीक है। वित्त सचिव का क्या होता है, हस्ताक्षर होता है एक रुपए के नोट पर, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले किसी महत्वपूर्ण वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।